आफिर भाई जीजा जी च्छतपर है क्या नहीं है कैसा ना हो कि Da Cindy जाना पढ़े इन से मिलने के लिए वो क्या है ना कि जीजा जी जो इन दिनों जीजी बन कर घूम रहे मेरा मतलब है सन्जना बन कर घूम रहे है उनका तो हो संजना का हो गया एक्सिडेंट जिज्जा जी जो आजकल संजू बेवी बनकर इलाइची के साथ घूमती रहती है और जो बैसाखी लेकर चलने का ड्रामा कर रही थी वो ड्रामा सत्साबित होने वाला है अब किसी और के सहारे चलने की नौबत आ गई है और ये सब हुआ छटंकी मामा के कारण क्योंकि ये छटंकी है जो संजना का पीछा ही नहीं छोड़ रही है देखिए एक बात बताना चाहता हूँ कि छटंकी की जिंदेगी में अभी तक कोई अच्छी लड़की आई नहीं उमर निकल चुकी है अब अचानक से 17 माले की लड़की उसके सामने आ जाए और वो भी खुपसुरती तो छटंकी का दिमाग तो फिरे गई ना संजना तो इलाइची के साथ बाहर मार्केट में घूमने आई थी और यहाँ चाट खाते हुए इलाइची को मिर्ची लगी तो वो पानी की बोतल खरीद ने पहुंच गई और फिर यहाँ आप पहुंचे चटंकी मामा जो संजना को परिशान करने लगे संजना पीछा छोड़ाने की कोशिश कर रही थी मगर चटंकी कहां छोड़ने वाला है वो तो एक्सिटेंट के बाद भी संजना के चेहरे पर गुलाब का फूल घुमा कर अपने त्यार का इजहार किये जा रहे थे वो तो अच्छा हुआ कि पुलिस वाले आए और इस कैदी के भेज में खुले घुम रहे चटंकी मामा को ले गए चटंकी और संजु की शादी होने वाली है मगर अपने इस संजु यानि की संजना के अवतार से छुटकारा दिलाने के चक्कर में जिज्या जी यानि की पंचम खुब भसने वाले हैं जरा देखिये कैसे ABP News Report